वैधानिक चेतावनी, हमारा उद्देश्य सिर्फ जनता तक सच्चाई पहुंचाना है, थोड़ा अलग अंदाज में। हमारा उद्देश्य किसी भी जाति, धर्म, पार्टी या व्यक्ति की भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है। हमारा उद्देश्य खबरों को व्यंग्यात्मक और अलग ढंग से प्रस्तुत कर समाज को खबरों के अंदर की खबर बताना है।
क्या कोरोना में आप जेल भेजना या गिरफ्तारी करना उचित थी, जिस केस का कोई औचित्य और मामला नहीं?
खाना देना हो तो Pappu Yadav देंगे, एम्बुलेंस चाहिए तो Pappu Yadav करेंगे।
खाना वाना खा लिए?
वो व्यक्ति रात दिन बस दूसरों के लिए जीता है, तो दूसरे क्यों नहीं खड़े हो सकते उसके लिए?
नमस्कार, मैं हूं देवनाथ पांडे, आप देख रहे हैं Dev Ka Punch. कोई अगर कहे कि क्या है कोविड नियम, तो जनाब हम कहेंगे कोविड नियम एक बहुत कड़क नियम है। कोविड नियम एक अलग नियम है, एक ऐसा नियम है जो अलग अलग लोगों के संपर्क में आने के बाद अलग अलग तरह से काम करता है, ठीक वैसा ही जैसे कंप्यूटर मानव के दिशा निर्देशों के हिसाब से काम किया करता है। कोविड नियम की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बिहार के पूर्व सांसद Pappu Yadav को कोविड नियम के उल्लंघन करने के जुर्म में गिरफ्तार कर लिया गया। इस बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले ये सुनिए Pappu Yadav का बेटा अपने पिता की गिरफ्तारी के बाद क्या कह रहा है।
जब ऐसा व्यक्ति अकेला पड़ जाए जो रात दिन सेवा करे लोगों की और लोगों के लिए ही जिए, अपना सब कुछ छोड़ के, अपना सब कुछ त्याग के। हम लोग उन्हें बोलते थे आ जाइए आप वापस आ जाइए, ठीक नहीं है, रिस्की है, सही नहीं रहेगा, मगर उनका एक ही कहना था हमेशा कि बिहार के लोगों की लोगों को मेरी ज़रूरत है और मैं बस वही कर रहा हूँ।
सही बात है, अपने घर में आराम से बैठना किसको अच्छा नहीं लगता है, लेकिन क्या करें, आदत से मजबूर आदमी लोगों की मदद करने निकल ही जाते हैं। खैर, घर वाले समझा रहे थे कि मत जाओ, लेकिन Pappu Yadav नहीं माने। Pappu Yadav अगर कोविड के नियमों का उल्लंघन कर रहे थे तो बंगाल में क्या हो रहा था, क्या क्यों वहां पर कोविड नियम का उल्लंघन नहीं हो रहा था? ममता दीदी भी तो कोविड के नियम का उल्लंघन कर रही थी। बाकी सारे लोग तो घर के थे, उनकी बात हम कर ही नहीं सकते हैं। हो सकता है कि अगर ममता दीदी ऐसे सरकारी पैसों की खरीदी हुई एम्बुलेंस से बालू ढोने की टाइप चीजों का पर्दाफाश करती तो हो सकता था कि ममता दीदी को गिरफ्तार कर लिया जा सकता था। वैसे वैसे शाम होते Pappu Yadav को छोड़ दिया गया, लेकिन फिर से बत्तीस साल पुराने मामले का हवाला देकर गिरफ्तार कर लिया गया और पंद्रह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। Pappu Yadav के समर्थक भी कोविड नियम का उल्लंघन करने लगे और इकट्ठा होकर Pappu Yadav की रिहाई की मांग करने लगे। Pappu Yadav के खिलाफ ना तो कोविड नियम के उल्लंघन का मामला समझ में आ रहा है और ना ही बत्तीस साल पहले का मामला। अगर Pappu Yadav कोविड नियम का उल्लंघन कर रहे थे तो बंगाल में सभी नेता क्या कर रहे थे, ये बड़ा सवाल है। Pappu Yadav का गुनाह क्या था? Pappu Yadav का गुनाह इतना था कि वो जनता की मदद कर रहे थे। एक बात बताइए, इलाज और एम्बुलेंस के अभाव में यू पी के मेरठ में रिक्शे पर घंटों इलाज के लिए एक महिला तड़पती रही और महिला ने आखिर में रिक्शे में दम तोड़ दिया। मथुरा में, यू पी के मथुरा में अस्पताल के इमरजेंसी गेट पर तीन घंटे इलाज को तड़पती महिला उत्तर प्रदेश में ही नहीं बल्कि बिहार, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी एम्बुलेंस ना मिलने का मामला कई बार सामने आ चुका है। यूपी के बाराबंकी जिले में अस्पताल में एम्बुलेंस न मिलने के चलते एक बेटा और उसकी बहन अपने पिता के शव को ठेले से लेकर स्वास्थ्य केंद्र पहुंचते हैं, फिर उसी घर से वापस आते हैं। न्यूज एजेंसी एन आई के हवाले से चीफ मेडिकल ऑफिसर ने इस मामले में सफाई भी दी थी कि यहाँ जिला स्तर पर केवल दो एम्बुलेंस है, यहाँ सुविधा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र स्तर के लिए नहीं है, इसीलिए हम एम्बुलेंस उपलब्ध कराने में असमर्थ रहे। यूपी के जौनपुर की यह तस्वीर तो आपको याद ही होगी, जब कोरोना की वजह से पत्नी की मौत के बाद कंधा देने कोई नहीं आया तो साइकिल पर कुछ ऐसे शव लेकर ये बुजुर्ग पति मजबूरी में निकला। ऐसी और कई तस्वीरें हैं जो ये बताने के लिए काफ़ी हैं। अगर एम्बुलेंस होता तो ऐसी तस्वीरें नहीं दिखाई देती। जहां एम्बुलेंस के अभाव में लोगों को इतनी परेशानियां हो रही हैं, वहां बिहार में बीजेपी सांसद एम्बुलेंस से बालू ढुलवा रहे हैं। क्या बात वो जो कर रहे हैं वो सही है और उसको उजागर करने वाले जन अधिकार पार्टी के नेता पप्पू यादव गलत? कैसा नियम है ये? अगर अंग्रेज होते तो अपने आप ही देश को छोड़कर भाग जाते, कहते कि ये लोग तो हमसे भी ज़्यादा क्रूर हैं। अगर आज की तारीख में देश गुलाम होता तो कभी आज़ाद ही नहीं हो पाता, क्योंकि जो कोई भी हुकूमत के खिलाफ आवाज़ उठाता उसे पंद्रह साल पहले के मामले में उठाकर जेल की सलाखों के पीछे डाल दिया जाता। खबर है कि पप्पू यादव को बीरपुर जेल से अस्पताल शिफ्ट करने की तैयारी चल रही है, क्योंकि उनके स्वास्थ्य को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। अब फैसला उनके स्वास्थ्य को देखते हुए लिया गया है या फिर उनकी पत्नी और पूर्व कांग्रेस सांसद Ranjeet Ranjan की चेतावनी को देखते हुए, जिसमें वो लिख रही हैं कि नीतीश जी, पप्पू जी कोरोना निगेटिव हैं, अगर वो पॉजिटिव हुए तो आपको इस साजिश में शामिल चार लोगों और एम्बुलेंस चोरों को सी एम आवास से, से निकालकर बीच चौराहे पर नहीं खड़े किया तो मेरा नाम Ranjeet Ranjan नहीं। साथ ही उन्होंने कहा कि आज पटना आ रही हूं, पप्पू यादव जी पर हुक्मरानों के जुल्म सितम के बावजूद लोगों की मदद करती रहूंगी। कोरोना के दौर में मानवता को बचाने का प्रथम उद्देश्य है। प्रेस से संवाद कर सरकार को आज बेनकाब करूंगी। मतलब पप्पू यादव जो मदद जनता की कर रहे थे, अब उनकी पत्नी Ranjeet Ranjan करेंगी। लोकतंत्र में धमकी का कोई स्थान नहीं है। एक चुने हुए मुख्यमंत्री को खुलेआम धमकी देना, वो भी एक जिम्मेदार पूर्व जनप्रतिनिधि द्वारा कही गई बातें उचित नहीं है। कानून है, कानून का सहारा लीजिए, अगर गलत हुआ है तो कानून अपना काम करेगा। लेकिन क्या हो जब कानून खुद गलत करे, क्योंकि जहां पर पूरा देश एम्बुलेंस के लिए परेशान है और एम्बुलेंस बालू ढो रहे हैं, तो उससे उजागर करना कहां से गलत होता है। बत्तीस साल पहले के जिस मामले में पप्पू यादव को अंदर किया गया, उससे जुड़ी एक चौंकाने वाली खबर है। खबर फिल्मी है लेकिन सच है। दैनिक भास्कर की एक रिपोर्ट के मुताबिक बत्तीस साल पुराने जिन दो व्यक्तियों के अपहरण कांड में जाप सुप्रीमो पूर्व सांसद पप्पू यादव गिरफ्तार किए गए, वारंट की अवधि में उन्हीं में से एक की बेटी की शादी में दूल्हे पक्ष की तरफ से सत्रह फरवरी को चीफ गेस्ट बने थे। वर वधू को उन्होंने आशीर्वाद भी दिया था। आज इस प्रकरण के बाद वे चुप हैं। हालांकि इससे अपहृत रामकुमार यादव मीडिया के समक्ष और इसे कंफ्यूजन का केस करार दिया। वे कहते हैं कि उमाकांत यादव बउआ जी यानी कि मुरलीगंज के परिषद हैं, निगम परिषद हैं, ससुर हैं उमाकांत यादव, इस केस के संबंध में कुछ नहीं बोलना चाहते। दो दिनों से जब यह प्रकरण तेज हुआ तो किसी भी मीडियाकर्मी से बातचीत करना नहीं चाह रहे हैं।
Pappu Yadav भले ही ट्विटर पर ट्रेंड कर रहे हैं, लेकिन लोग उनके रिहा करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी के खिलाफ हमेशा बोलने वाला बिहार का विपक्ष इस मामले में कुछ नहीं बोल रहा है। Lalu Yadav और ना ही उनके दोनों लाल, जो कभी हर मामले में बीजेपी पर हमला करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ते थे, आज वो चुप हैं। जबकि गंगा में मिली लाशों को लेकर बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव सोशल साइट्स पर वीडियो डालकर सवाल पूछ रहे थे। आज पप्पू यादव को लेकर कुछ नहीं बोल रहे और इसके पीछे एक ही वजह है, डर, जनता का डर। अगर आज Lalu Yadav उनके लाल पप्पू यादव के लिए आवाज उठाते हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि पप्पू यादव बिहार के हीरो बन जाएंगे और लालू के लाल का सपना सपना ही रह जाएगा। मिला जुला कर एक बात आप समझ लीजिए, किसी को कोरोना से निपटने के लिए जनता के बारे में कोई चिंता नहीं है। चिंता है तो बस अपनी कि कैसे गद्दी पर बैठा जाए। अगर चिंता होती तो ऐसा नहीं होता। आप खुद सोचिए, आप खुद विचार करिए और जब विचार सोच विचार कर आप अपने सवाल, अपने सुझाव, अपने जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, चलते हैं। राम राम, जय हिंद, शुक्रिया।